राम राम किसान साथियों, आप सभी का स्वागत है वीडियो में। गोभी का सीजन शुरू हो चुका है। जो किसान सब्जी की खेती करते हैं, गोभी लगाते हैं, उनको पता होगा कि गोभी में किस टाइम कौन सी दवाई डालनी है, लट की कौन सी दवाई डालनी है, सुर्रे की कौन सी दवाई डालनी है, फिडकली की कौन सी दवाई डालनी है। लेकिन हमारे बहुत से किसान साथी ऐसे हैं जो फर्स्ट टाइम गोभी की खेती करते हैं, सब्जी की खेती करते हैं, उनको ये पता नहीं होता कि किस टाइम कौन सी दवाई डालनी होती है, लट की कौन सी दवाई डालनी है, सुर्रे की कौन सी दवाई डालनी है। तो किसान साथियों, आज मैं आपको एक ऐसी दवाई बताऊंगा और एक ऐसी लट बताऊंगा जो लगभग किसानों को पता नहीं होती। और वो लट ऐसी होती है, एक बार आपके खेत में बढ़ गई तो उसको कंट्रोल कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। चाहे गोभी की पौध हो, चाहे गोभी का पौधा हो, वो दोनों को खाती रहती है, उनकी गोब को खाती रहती है और गोब को ग्रोथ करने नहीं देती। पौधा वहीं की वहीं रुक जाता है, नई गोब निकालता ही नहीं है पौधा। गोब निकालने से पहले ही वो लट उसे खा जाता है। बताने से पहले मैं लट के बारे में कुछ जानकारी दे देता हूँ, वो लट कैसी दिखती है। दोस्तों, ये लट एक फिडकली द्वारा पैदा की जाती है, जिसे फिडकली वाली लट बोलते हैं और इंग्लिश में DPM बोलते हैं। ये फिडकली वाली लट होती है, ये जाला बना के पत्तों के नीचे लटकती है और गोब के अंदर रहती है, गोब को खा जाती है, पौधे की गोब रोक देती है, गोब निकलने से पहले उसको खा जाती है, जिसे पौधा ग्रोथ नहीं कर पाता और वो वहीं की वहीं रुक जाता है। फूल बढ़ने से पहले फूल को खा जाती है। इस लट को कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि गोभी के पौधों में इस लट को कंट्रोल नहीं किया जाता है तो पौधे में फूल बनने से पहले ही ये गोब को खा जाती है, जिससे पौधा बांझ हो जाता है, उसमें फूल बनता ही नहीं है। इसलिए इसको कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये लट फिटकली द्वारा पैदा की जाती है, जो तितली से थोड़ी छोटी होती है और इसकी जो लट होती है वो हरे रंग की छोटी होती है, जो पत्तों पर लटकती रहती है और गोब के अंदर रहती है। दोस्तों, अब मैं इसकी दवाई बताता हूँ आपको, और ये दवाई मैं आपको बताऊंगा पौध में कितनी मात्रा में डालनी है और गोभी के बड़े पौधे में कितनी मात्रा में डालनी है। ये दवाई मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, इस दवाई का नाम है लिस्बोन। ये दवाई स्पेशल फिडकली की लट के लिए है। इसकी डोज की बात करूं तो जब आप गोभी की पौध में पनीरी में इस दवाई का छिड़काव करते हैं तो 25 से 30 ग्राम पर टंकी ले सकते हैं। इसके अलावा जब गोभी का पौधा बड़ा होता है तो उसमें आप 40 से 45 ग्राम पर टंकी ले सकते हैं। ये दवाई बहुत बढ़िया दवाई है, गिरने के तुरंत बाद असर शुरू करती है। लिस्बोन दवाई के साथ जो दूसरी दवाई गिरनी है उसका नाम है डीपिल।
ठीक है गिरवा चलो दवाई तो गिरनी पड़ेगी किमी गिरनी
ये जो दवाई है ये लिस्बोन दवाई के साथ गिरती है।
कितनी गिरनी कितनी दवाई
क्या हमने क्या गिरवा दी है?
इस दवाई की डोज की बात करूँ, जब आप गोभी की पनीरी में नर्सरी में इसको डालते हैं तो 30 ग्राम पर टंकी इसकी डोज लेनी है।
या ले गिरवा तो ना दवाई तो या गिरवाई।
इसके अलावा जब बड़ी गोभी में आप इस दवाई को डालते हो तो इसकी जो मात्रा है 40 ग्राम से 45 ग्राम पर टंकी आपको लेनी है।
कंटाप नहीं दो ही टंकियाँ ही थे
वह तो बड़ी किमी
लिस्बोन और डिपिल इन दोनों दवाइयों को आप मिलाकर अपनी नर्सरी में और गोभी में डाल सकते हो।
ना मेरा ना बचे है सुनिया बैठा मरवा दिए।
दोस्तों, ये दोनों दवाइयाँ स्पेशल फिडकली के लिए है और फिडकली वाली लट को छः से सात दिन तक ख़त्म कर देती है, पैदा नहीं होने देती।
चूना पै रहा ना गर्म दवा।
तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ऑन करके रखें ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही।